प्यार का पापड जो सिरीज है हमारा एक नया सिरीज आ रहा है स्टार भारत पे और स्टार भारत पहली बार एक रॉम कॉम ले के आ रहा है हो होलसम इंटर्टैन्मेंट और जिसमें विशह है कंटेंट है संदेश है और गुदगुदी है भाषा कमाल है चुकि ऐसे ऐसे शब्द का प्रयोग किया गया है अधभुत कई बार तो ऐसा लगया का दर्शकों के सुनके क्या रही बहुत दिन के बाद यह शब्द सुना हूँ को सकता है बच्चे पूछें कि पिताजी पिताजी इस शब्द का मतलब क्या होगा वो अंकल ने यह शब्द प्रयोग किया तो हमने कोशिश की कि ऐसे भी शब्द हिंदी के नए नए शब्द जो टेलिवीजिन की दर्शक नहीं सुने हो उसका भी प्रयोग हो उसके बाद इस यह वो सीरीज है जिसको पूरा परिवार देख सकता है तो प्यार के पापड जो सीरीज है यह बहुत लोगों को अच्छा लगेगा और गुद गुदी होगी गुद गुद गुदाएंगे एक रस उत पढ़ने होगा और दर्शक रसा स्वादन करेंगे इसका तेकि ति गड़ से जुड़े रहें जैसे हमारे वंसत जुड़े रहें जो परमपरा है उसी को नई पीड़ी भी माने नई पीड़ी कहीं इस परमपरा से कट तो नहीं रही है कहीं छूट तो नहीं रही है कहीं दिशा भ्रामित तो नहीं हो रही है तो ये इस करेक्टर का एक उद्धिश है कि नई पीड़ी को ये बताएं कि ऐसे नहीं ऐसे परंपरा ये कहता है शास्त्र ये कहता है तो एक द्वन्द भी है नई पीड़ी और पुरानी पीड़ी का एक द्वन्द भी है लेकिन बड़े सुन्दर ढंग से रस के साथ भाव के साथ नहीं यह तो जो कि हमारे जो लेखक हैं अनुरुध और निरज इन लोगों ने और उनकी पुरी टीम इन लोगों ने स्क्रिप्ट ऐसे ही बहुत कमाल लिखा है उसमें कुछ करने की ज़रूत नहीं है कोई भी एक्टर अगर सिंपल उतना भी कर देना तो खमाल हो जाए हलाकि मैं कोशिश करता हूँ कुछ करूँ चिकि बिहाइंड दे लाइन जो है वो ढूडना अभिनेता का काम है और अभिनेता काम है तो हम कोशिश करते हैं हर करदार में कैसा करें और इसमें भी कुछ वैसा ही करने की कोशिश कर रहा हूँ शब्द उन्होंने खुद अच्छ अच्छे प्रयोक किया है जहां मुझे कुछ लगता है कि कुछ और भी डाला जा सकता है मेरे पास अगर वैसे शब्द हैं तो मैं भी प्रयोक करता हूँ यह तो दर्शकों को छोड़िए आठारा तारिक साड़े साथ बज़े सो देखेंगे स्टार भारत पे तो बड़ा आनंद आएगा फिर वो शब्द सुनेंगे फिर उसका आनंद लेंगे फिर रस की उत्वत्ति होगी फिर असा स्वादन करेंगे यह मेरा सीरियल देखिए प्यार का पापड अठारा तारिक से अठारा फरवरी साड़े साथ बज़े स्टार भारत पे बहुत सुन्दर है बहुत गुदगुदा है आपको कभी इधर से कभी इधर से और आप मुस्कुराएंगे आनंद लेंगे दन्यवाद